हेलो एवरीवन, तो आज हम करने वाले हैं आपके मैथ्स की जो 23 इयर्स के कंप्लीट एक एक क्वेश्चन को जो कवर करते हुए सैंपल पेपर्स ओसवाल ने लेटेस्ट रिलीज किया जेईई मेंस के। इसमें जो आपके टोटल 164 सॉल्व पेपर्स है। तो आज हम इसका कंप्लीट रिव्यू करने वाले हैं। एंड ये आपके 2025 या 2026 या 27 में आप अगर एग्जाम दे रहे हैं जेईई के लिए, सबके लिए इंपॉर्टेंट है। इलेवंथ या ट्वेल्थ क्लास दोनों क्लासेस में आप ये कर सकते हैं। एंड इसका जो है आज हम कंप्लीट रिव्यू कर रहे होंगे। सबसे पहले बात की जाए तो इस बुक की सबसे पहली खासियत है इसकी ट्रेंड एनालिसिस, जो कि आपको 2020 से 2024 तक दिया हुआ है। एंड लेटेस्ट वाले पेपर्स का तो आपको शिफ्ट वाइज भी दिया हुआ है कि कितने क्वेश्चंस आपके किस चैप्टर से पूछे गए हैं। उससे आपको इंपॉर्टेंस का आइडिया लग जाता है कि कौन सा बेसिकली चैप्टर कितना ज्यादा इंपॉर्टेंट है। फॉर एग्जांपल अगर एक ध्यान देने वाला पॉइंट दिया जाए तो आपको एग्जांपल देने के लिए आप ये समझ सकते हैं कि limit, limits continuity and differentiability, वैसे तो जेईई एडवांस के पॉइंट ऑफ व्यू से तो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट चैप्टर है, लेकिन 2020 में 63 क्वेश्चंस का आया एंड फिर then ये थर्टीन क्वेश्चंस का आया, then continuously below ten questions का रहा है। मैं ये नहीं कह रहा कि आपको इस पे कम इंपॉर्टेंस देनी है, क्योंकि इसका लिमिट्स का यूज आपके आगे वाले चैप्टर्स में भी पड़ता रहता है, लेकिन जरूर आप ये समझ सकते हैं कि इसका ट्रेंड अगर आप सिर्फ जेईई मेंस की तैयारी कर रहे हैं तो आपको इस पे बहुत ज्यादा टाइम नहीं देना है, रादर देन उन चैप्टर्स पे आप ध्यान दे सकते हैं जो कि आपका बेसिकली और आजकल बहुत ज्यादा पूछे जा रहे हैं। इसमें जो है आपका बाकी सारे चैप्टर्स का इन्होंने दिया होता है। जैसे आप एक और चीज समझ सकते हैं कि एरिया अंडर the curve, जो कि कोचिंग इंस्टीट्यूट जिस पर बहुत ज्यादा फोकस करते हैं, उसमें 2020 से 2024 तक एक भी सवाल नहीं है, फिर सिर्फ 2024 के सेशन टू में एक सवाल आया है। तो इसमें जो है आपको ये समझ में आ जाता है कि area under the curve JEE advance के लिए तो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, लेकिन जेईई मेंस में उसकी इतनी ज्यादा भी वेटेज नहीं है जितना ज्यादा उसको हाइप अप किया जाता है। फिर आपको देखने को मिलता है इसका सैंपल पेपर जेईई मेंस का, मैथ्स का, एंड इसमें जो है बिल्कुल जेईई मेंस पैटर्न पे आपको देखने को मिलता है। आंसर की आपको टॉपिक वाइज दी होती है, जो आपका पर्टिकुलर टॉपिक आपको समझ में नहीं आया आपको उससे आइडिया लग सकता है, जिसका आपने क्वेश्चन गलत किया वो टॉपिक आपको वापस से रिवाइज कर लेना है एक बार। एंड then आपको मिलता है कंप्लीट डिटेल्ड सॉल्यूशन। एंड इसके सॉल्यूशंस की क्या ही बात की जाए, मतलब इतने अच्छे सॉल्यूशंस मैंने शायद ही किसी और बुक में देखे हैं, क्योंकि इसके जो सॉल्यूशंस है उसमें एक एक पॉइंट इन्होंने डिटेलिंग का दिया है। बिल्कुल जैसे सीबीएसई टाइम पे आप सॉल्यूशंस लिखते थे, इन्होंने अपनी तरफ से आपको उतने ज्यादा डिटेल्ड सॉल्यूशंस दिए हुए हैं। इतने ज्यादा है कि आप एक, अगर आपने बेसिक सी थ्योरी पढ़ी हुई है तो आप इनके डायग्राम्स और डिटेल्ड सॉल्यूशंस के थ्रू पूरी चीज को इजीली एक ही फ्लो में समझ सकते हैं। आपको सॉल्यूशन देखने के बाद मुश्किल क्वेश्चन में भी कोई डाउट नहीं रह रहा होगा, आप इजीली जो है हर क्वेश्चन को ग्रास्प अप कर पाएंगे। बाकी जो है इसमें एक और बहुत ज्यादा मुझे स्पेशल चीज लगी वो ये है कि जब आप आगे चैप्टर्स वाइज आते हैं उसमें जो है आपका जैसे एक क्वेश्चन दिया होता है तो उसका फिर आपका सॉल्यूशन दिया हुआ है एंड then उसमें आपको कुछ हिंट्स प्रोवाइड किए जो कि उन्होंने क्वेश्चन में फॉर्मुलाज यूज किए एंड then आपको एक शॉर्टकट मेथड अलग से दिया हुआ है। तो इसमें जो होता है, जो आपका इजीएस्ट मेथड होता है, कोई अगर शॉर्ट वे भी है करने का, ट्रिक टाइप्स, तो वो भी इन्होंने हर क्वेश्चन के आपको मेंशन करके दिए हुए जो जो पॉसिबल है। एंड ये मुझे इस बुक का एक डिफरेंशिएटिंग फैक्टर लगा जो कि बाकी चीज बुक्स में आपको बिल्कुल भी नहीं देखने को मिलता है। एक एक क्वेश्चन के आपको दो से तीन मेथड भी दिए हुए हैं इन्होंने। मतलब ये चीज मुझे इस बुक की स्पेशली एक डिफरेंशिएटिंग फैक्टर लगी। एंड बात की जाए तो ये बुक ऑब्वियसली बहुत ज्यादा डिटेल्ड वे में है। अगर बुक की बात की जाए तो ऑलमोस्ट सिक्स एटी पेजेस की बुक है एंड that to इतनी ज्यादा अच्छे क्वालिटी की बुक है, बहुत ज्यादा रिफाइंड कंटेंट है। एक एक चीज मैंने खुद से देखी है कि मतलब इन्होंने बहुत ज्यादा डिटेलिंग वे में दी हुई है। अगर आप एक नॉर्मल थ्योरी भी पढ़ते हैं तो थ्योरी को भी इनके ऑन टिप्स नोट्स आपको देखने को मिलते हैं, जो बेसिकली है तो फॉर्मूला शीट्स की तरह, लेकिन उसमें भी इन्होंने बहुत ही ज्यादा कंसाइज वे में आपके सारे फॉर्मूलाज को कवर अप किया हुआ है एंड एकदम परफेक्ट तरीके से दिया हुआ है। एंड जो आपके, आपको अगर एक्स्ट्रा भी कोई टॉपिक पढ़ना है तो आप ये स्कैन कोड्स को यूज करके स्पेशली उस टॉपिक का रेफरेंस मटेरियल लेके भी पढ़ सकते हैं ऑनलाइन। एंड इसी तरीके से इन्होंने पूरे चैप्टर्स को सभी कवर अप किया हुआ है। एंड आपको लास्ट में अपेंडिसेस देखने को मिलते हैं जो कि आपको कई बार रेफरेंस के लिए यूज हो जाते हैं। इसको तो मैंने अपने टाइम पे जो बुक्स आती थी उनको जस्ट फाड़ के अपेंडिसेस को एक तरफ स्टेपल करके रख लिया था अपने टेबल में, क्योंकि इसमें जो आपको कई बार फॉर्मुलाज यूज हो जाते हैं। एंड इसमें जो है आप इसे ऑलमोस्ट अपने टेबल पे निकाल के चिपका भी सकते हैं। जैसे फॉर एग्जांपल डेरिवेटिव्स है तो इन्होंने सारे 38 के 38 डेरिवेटिव्स का आपकी फॉर्मुला शीट एक ही पेज में दे दी है। एंड सिमिलरली आपको इंटीग्रेशन एंड ऑल भी ऑफ ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शंस अलग से सारी चीजें डिटेल में देखने को मिलती है। एंड इस बुक की बात की जाए तो इसका प्राइस वैसे तो 999 है, लेकिन आप इसे बहुत ही ज्यादा डिस्काउंटेड प्राइस पे सिर्फ हमारे व्यूअर्स के लिए जो डिस्काउंट है आप उसको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए लिंक से खरीद सकते हैं। वहां पे आप इसे, आपको इसका मैक्सिमम डिस्काउंटेड प्राइस मिल जाएगा। बाकी आपको और ऐसे कौन से बुक्स के रिव्यू चाहिए आप हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा, हम जल्द से जल्द आपके लिए वो लाने की कोशिश करेंगे। तब तक के लिए वीडियो को लाइक और शेयर करना मत भूलना। हम मिलेंगे अगले वीडियो में। बाय।